ये वाली जगह पे अगर किसी ने कुछ पोजीशन लिया होगा तो अभी भी वो ट्रैप वाली जोन में रहेगा। क्यों रहेगा? क्योंकि यहाँ पे जो मार्केट है ना, मार्केट ने क्या किया है, पूरा का पूरा जो प्रीमियम होता है उसे डीके कर लिया है। क्या किया है मार्केट ने? पूरे प्रीमियम को डीके कर लिया है। अब प्रीमियम को डीके करने का मतलब ये हो जाता है कि अगर मार्केट नीचे भी आता है तभी अगर आपने पुट साइड का पोजीशन भी बनाया है तभी भी आपका प्रीमियम नहीं बढ़ेगा। ये होता है प्रीमियम डीके। और प्रीमियम डीके वही उसी टाइम पे होता है जब मार्केट्स के अंदर बड़े साइज में बिग प्लेयर्स यहाँ पे इन्वाइटेड होते हैं, यानी कि बिग प्लेयर्स यहाँ पे मौजूद होते हैं, तब की ये बात है, तब जाकर के बड़े प्लेयर्स जो है पूरी पोजीशंस को कंट्रोल कर सकते हैं। अब देखिए हमारे पास यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या हो जाती है, कौन सी वो इंपॉर्टेंट जगह होती है जहाँ से हमें फॉलो करना चाहिए इंपॉर्टेंट जोन के लिए। अब देखिए ये तो सबसे पहली चीज़ तो है ये हमारा फ्री वाला टेलीग्राम चैनल। अगर आपने फ्री वाला टेलीग्राम चैनल के अंदर ज्वाइनिंग नहीं किया तो यहाँ पे आकर के आप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि ये टोटली फ्री है। आज की ये वाले वीडियो के अंदर हम दो तीन चीज़ों के बारे में बात करेंगे, जैसे कि सीई साइड का होल्डिंग बेहतरीन हो सकता है, पी साइड का होल्डिंग बेहतरीन हो सकता है, मंडे के दिन में मार्केट को गैप अप ओपन होना चाहिए या फिर गैप डाउन ओपन होना चाहिए। इसके बाद में रिस्क मैनेजमेंट का जो वीडियो होता है उसका भी अपडेशन मैं आपको बताने वाला हूँ कि रिस्क मैनेजमेंट अपडेट कैसे आपको फॉलो करना चाहिए हर एक चीज़। और उसके साथ में अगर आप यहाँ पे देखते हो तो ये क्या है, ये मार्केट का पोजीशन है अपर साइड निकलने के लिए, लेकिन जो बड़ा मूव हमें देखने मिल सकता है वो अभी कौन से लेवल से देखने मिल सकता है। तो अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखते हो तो हमारे पास एक इंपॉर्टेंट लेवल है एंड वो इंपॉर्टेंट लेवल है 51,039 का। अगर मार्केट कभी ना कभी इस लेवल्स को ब्रेकआउट करता है, मतलब कि कहीं ना कहीं इस लेवल्स को अगर वो ब्रेकआउट करने की कोशिश करता है तो जाकर के हम ये क्या कर सकते हैं, यहाँ से एक अपर साइड का एंट्री प्लान कर सकते हैं। अगर आपने इसके पहले वाला वीडियो देखा होगा तो मैंने आपको बताया था क्लियरली कि मार्केट यहाँ से ऊपर तो जा रहा है लेकिन ये ट्रैप करेगा। एंड अगर आप देखोगे तो मार्केट यहाँ से यहाँ तक गया एंड उसके बाद यहाँ से वापस नीचे आ गया, मतलब वो 70-80% ऑलरेडी डाउनफॉल में आ चुका है। अब इसका मतलब ये हो जाता है कि ऑलरेडी ये सभी लोगों को ट्रैप कर चुका है जो कि अपने अपर साइड के पोजीशंस को लेकर के बैठे रहे उन्हें। अब देखिए quick side entry, quick side exits आपको कैसे मिल सकते हैं। अगर किसी को यहाँ पे क्विक साइड एंट्री करना है या फिर क्विक साइड एग्जिट करना है तो उनके लिए बेहतरीन से ये लेवल रहेगा, अभी लेवल अपडेट 51,000 रहेगा एंड डाउन साइड का बेहतरीन प्लानिंग रहेगा 5920 का। अगर ये दोनों लेवल्स हमारे ब्रेकआउट में देखने मिलते हैं अपर साइड में या फिर डाउन साइड में, तो काफ़ी बढ़िया सा एंट्री हम वहाँ पे कर सकते हैं। रही दूसरी बात कि यहाँ पे क्या मार्केट का सेंटीमेंट कुछ ऐसा चल रहा है कि मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकता है, तो डेफिनेटली अगर मार्केट इन लेवल्स के आसपास आता है 940 पे तो हम एक प्लानिंग कर सकते हैं ऊपर के साइड का। अगर पॉजिटिविटी वहाँ पे रहती है तो, अगर पॉजिटिविटी वहाँ पे नहीं है मार्केट्स के अंदर तो डेफिनेटली वो वाले ट्रेड हम प्लान नहीं करेंगे, मार्केट्स को हम डेफिनेटली अवॉइड करेंगे। क्योंकि देखिए जैसे मैंने आपको बताया था मार्केट क्या कर रहा है, मार्केट बहुत हेवी क्वांटिटी के अंदर ट्रैपिंग शुरू ऑलरेडी कर चुका है। ना तो ये ऊपर के लोग मार्केट को ऊपर जाने दे रहे, ना तो नीचे के लोग मार्केट को नीचे जाने दे रहे। और ये चीज़ जब मार्केट ऊपर जा रहा है तभी मैंने बताया था कि मार्केट के अंदर कहीं ना कहीं यहाँ पे जो सेलर्स रहेंगे वो स्ट्रांग रहेंगे एंड वो मार्केट को वापस नीचे लेकर के आ सकते हैं। तो जितने लोग यहाँ पे सीई परचेस करेंगे सब लोग यहाँ पे ट्रैप हो जाएंगे। तो ये हाई पॉसिबिलिटी चांसेस थी एंड ऑलरेडी वो लोग जो है वो ट्रैपिंग यहाँ पे जनरेट हो चुके हैं।
अब हम यहाँ पे देख लेते हैं कि क्या निफ्टी के अंदर हमें सिचुएशन देखने मिल रही है। लाइव मार्केट का इन्फॉर्मेशन तो आपको Free Telegram चैनल में मिलेगा, तो वो तो आपको पता ही है कहाँ से कैसे आपको देखने मिल सकता है हर एक चीज़। उसके बाद में मैंने यहाँ पे एक स्पेशल निफ्टी का भी वीडियो बनाया था और जो निफ्टी का वीडियो था ना उसके अंदर भी मैंने आपको क्लियरली बता दिया था कि यहाँ पे मार्केट जाना तो चाहता है सी साइड में, लेकिन वो लोगों को ट्रैप करने के लिए जा रहा है। एंड यही चीज़ आप देखोगे तो मार्केट यहाँ से सी साइड में गया, यहाँ से भी सी साइड में गया, लेकिन वो सबको ट्रैप करके वापस मार्केट को नीचे लेकर के आया। अब ये ऐसा होने का रीज़न क्या था, मार्केट ने ऐसा क्यों किया कि बहुत से लोगों को मार्केट ने ट्रैप कर लिया एंड मार्केट कंटिन्यूसली नीचे आ गया। देखिए सिंपल सा रीज़न होता है कि मार्केट के अंदर जो 90-10 वाला फिलहाल जो सेटअप काम कर रहा है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग यहाँ पे काम कर रहा है। 90-10 के सेटअप के अकॉर्डिंगली मार्केट में ऊपर से भी उतना पावर लग रहा है जितना मार्केट में नीचे से पावर लग रहा है। ये दोनों के साइड में जब तक एक पावर स्ट्रॉन्ग नहीं बन जाता यहाँ तक, तब तक ये मार्केट को इस लेवल्स के आसपास ही रखेंगे, ना तो मार्केट को ऊपर जाने देंगे ना तो मार्केट को नीचे आने देंगे। एंड अगर मार्केट नीचे आना चाहता है तो 90-10 डाउन साइड पावर लगेगा एंड अगर मार्केट ऊपर जाना चाहते हैं तो ऊपर के साइड का 90-10 पावर लगेगा। अब देखिए यहाँ पे भी पावर काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लग रहा है, जिसकी वजह से मार्केट ना तो ऊपर जा रहा है एंड ना तो मार्केट यहाँ से नीचे आ रहा है। अब मैं आपको कुछ यहाँ पे एग्जांपल्स भी बताता हूँ कि मार्केट के अंदर अगर आप सही टाइम पे एंट्री लेते हो तो सही टाइम पे एग्जिट आपको कैसे करना चाहिए एंड कौन सी जगह से आपको काफ़ी बढ़िया से लेवल्स वहाँ पे देखने मिल सकते हैं एंड कौन से कौन से चार्ट आपके लिए बेहतरीन हो सकते हैं। अभी अगर आप देखोगे तो ये हैमर कैंडल्स के पैटर्न के अकॉर्डिंगली यहाँ पे भी अगर किसी ने एंट्री प्लान किया होगा तो उसको भी काफ़ी बढ़िया सा प्रॉफिट ऊपर तक जनरेट हुआ होगा, है ना। यहाँ पे देखिए हैमर कैंडल का एग्जाम्पल, यहाँ पे भी एक एग्जाम्पल्स है। तो यहाँ पे अगर आप एग्जाम्पल्स को ध्यान से देखते हो तो आपको समझ में आता है कि मार्केट के अंदर ट्रेड कैसे करना चाहिए एंड मार्केट में बढ़िया प्रॉफिट कैसे जनरेट करना चाहिए। अब ये आपको समझना पड़ेगा, अगर जब तक आप इसे आप नहीं समझते खुद से तब तक आपके लिए यहाँ पे कोई समझा के नहीं दे सकता। अगर एक बार आप इन चीज़ों को समझ जाते हैं तब डेफिनेटली आपके लिए बढ़िया सा ऑप्शन यहाँ पे हो सकता है। यहाँ पे भी देखिएगा एक हैमर कैंडल्स हमारे पास काफ़ी बढ़िया सी जनरेट हुई थी। अब ऐसा नहीं है कि हैमर कैंडल्स लॉसेस नहीं देते, डेफिनेटली हैमर कैंडल लॉसेस भी देते हैं, लेकिन वो प्रॉफिट देने के बाद अगर लॉस दे रहा है तो फिर उस लॉस को आप लीजिए मत, या फिर आपका जो क्वांटिटी साइजिंग होता है उसे कम कर दीजिए। यानी कि अगर लॉस भी होता है तो कम लॉस के साथ आप एग्जिट कर सकते हो, यानी कि ओवरऑल आप प्रॉफिट में रहोगे। अब जैसे यहाँ पे दो जगह से हमें प्रॉफिट देखने मिला था, जैसे कि सबसे पहली चीज़ यहाँ पे हैमर कैंडल्स में ऊपर का प्रॉफिट एंड ऊपर से जब हैमर कैंडल बना तो यहाँ से लोगों ने नीचे का एंट्री प्लान किया होगा, लेकिन उनको यहाँ पे लॉस हुआ होगा एंड मार्केट वापस ऊपर के साइड में कंटिन्यू चलते गया। अब यहाँ पे एग्जिट कौन सी जगह पे करना चाहिए ये अगर आपको एक बार पता चल गया तो आपके लिए बहुत बेहतरीन सा ऑप्शन रहेगा, बहुत बेहतरीन से लेवल्स रहेगी एंड बहुत बेहतरीन आपको यहाँ पे समझ में आ जाएगा। अब देखिए सीई होल्डिंग करना चाहिए या फिर मार्केट ने पीई होल्डिंग करना चाहिए ये आप बता सकते हो। आपको भी काफ़ी बढ़िया से अभी नॉलेज यहाँ पे जनरेट हुआ होगा। इतने टाइम तक आप वीडियो आप देख रहे हो तो आपको डेफिनेटली कुछ ना कुछ तो नॉलेज यहाँ पे गेन हुआ ही होगा। अब अगर आप मुझे पूछोगे तो मेरे हिसाब से यहाँ पे दो लेवल्स काफ़ी बढ़िया निकल के आ रहे हैं। ये लेवल नंबर वन है हमारा एंड ऊपर की साइड से लेवल नंबर टू है। अब जब तक मार्केट ये लेवल्स पे यहाँ पे टू हंड्रेड Two thousand twenty four thousand eight hundred and seventy के आसपास नहीं जाता एंड इसके ऊपर जब तक मार्केट नहीं निकलता तब तक कोई भी सीई साइड का ट्रेड यहाँ पे प्लान नहीं किया जाएगा। अगर किसी को जल्दी ही करना है तो वो कर तो सकता है लेकिन वो ट्रैप हो सकता है, इसलिए हाई पॉसिबिलिटी रिस्क वहाँ पे रहेगी। सेकेंड थिंग, डाउन साइड में अगर 810 के मार्केट नीचे नहीं निकल पा रहा है तो यहाँ पे हम पीई साइड का एंट्री प्लान नहीं करने वाले, कहीं ना कहीं वो डाउन साइड में भी ट्रैप वहाँ पे कर सकता है। अब आपके लिए दो लेवल्स निकल के ऐसे आए हैं जो शायद से सेलर लोगों के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल हो सकते हैं। अब सेलर लोगों के लिए ये यूज़फुल इसलिए होने वाले हैं क्योंकि वो अपने ऑप्शंस को सेल करने वाले हैं एंड अगर मार्केट इसके अंदर रह जाता है तो उनको काफ़ी बढ़िया प्रॉफिट हो सकता है, ओवरनाइट उनको डीके मिल सकता है एंड एक बढ़िया से प्रॉफिट जनरेशन आप वो कर सकते हैं। ठीक है, अब जो भी रहेगा लाइव मार्केट के अंदर इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ पे मिलता रहेगा एंड जो डेली का एनालिसिस होता है वो तो आपको यहाँ पे मिलता है यूट्यूब वाले चैनल में। तो जो हमारा यूट्यूब वाला चैनल है वो डेफिनेटली आप सब्सक्राइब कर लीजिए यूट्यूब, ताकि आप कोई भी इम्पोर्टेंट जो चीज़ें होती है, कोई भी इम्पोर्टेंट नॉलेज होता है उससे आप मिस ना करो, वो आप सभी को ध्यान में आना चाहिए। इसलिए मैं बता रहा हूँ कि उसे आप सब्सक्राइब करके रख लीजिए यूट्यूब वाले चैनल को। एंड उसके साथ में जो हमारा टोटली फ्री वाला टेलीग्राम चैनल है, फ्री टेलीग्राम चैनल के अंदर भी आकर के आप ज्वाइनिंग कर सकते हो। ये totally totally free to join है। आज भी हमने यहाँ पे एक लेवल दिया था जिसने लगभग 125 प्लस पॉइंट्स के इजी टारगेट्स हमें वहाँ पे गेन करवा के दे दिए थे। अब इस तरीके से लाइव मार्केट के एनालिसिस के लिए अगर आप हमारे साथ जुड़ना चाहते हो तो फ्री टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर वहाँ से ज्वाइन नहीं हो पा रहे हो तो सीधा टेलीग्राम पे जाइए, bank Nifty option trade search करिए एंड उसके अंदर ज्वाइन कर सकते हो।